Hello viewers, आज मैं लेकर आई हूँ hare Matar ki Kachauri की रेसिपी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाला है और उसके साथ खाने के लिए बनाएँगे टमाटर की मीठी मीठी चटनी।
टमाटर के मीठी चटनी बनाने के लिए लेंगे पाँच टमाटर, कट लगा देंगे, इसे डालेंगे कुकर में। कुकर में दो गिलास पानी डालेंगे, ढक्कन लगाएँगे, एक सीटी आने तक पकाएँगे। कुकर में सीटी आ गया है, इसका प्रेशर खुद से निकलने देंगे, गैस को ऑफ कर देंगे। कुकर का प्रेशर निकल चुका है, खोल के देख लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं टमाटर जो है अच्छे से पक गया है। अब टमाटर को चिमटे से एक प्लेट में निकाल के रखेंगे और इस तरह से इसके छिलके को रिमूव कर देंगे। इसका छिलका निकालना बहुत ही आसान हो जाता है बीच में कट लगा देने से। तो इस तरह से आप पकड़ के चिमटे से ही आप छिलके को अलग कर सकते हैं। सारे टमाटर के छिलके को इस तरह से अलग कर लेंगे। अब गैस पे कढ़ाई चढ़ाएँगे, उसमें डालेंगे सरसों का तेल लगभग एक चम्मच। तेल गरम हो गया है, अब इसमें डालेंगे एक चम्मच पंचफोरन। तड़का में एक तेज पत्ता तोड़ के डालेंगे बीच से इस तरह से। अब इसमें सूखी दो लाल मिर्च तोड़ के डालेंगे। तड़का में धुआँ उठने तक उलट पलट कर लेंगे। तड़का में धुआँ उठने लगा है, अब इसमें उबले हुए टमाटर को ऐड करेंगे और जल्दी से इसमें ढक्कन लगा देंगे ताकि छींटे न लगे। ढके हुए तीस सेकेंड हो गया, खोल के देख लेंगे। अब टमाटर को पलटे से एक दो बार इस तरह से उलट पुलट कर लेंगे। मैश करते हुए इस तरह से उलट पुलट कर लेंगे, लेकिन पलटे से मैश करना थोड़ा सा टाइम लेगा, तो इसे हम मैशर से मैश करेंगे ताकि ये जल्दी बारीक हो जाए। मैशर से मैश करने में एक मिनट भी नहीं हुआ और एकदम बारीक हो गया टमाटर। अब इसमें डालेंगे आधी छोटी कटोरी चीनी। चीनी को अच्छे से मिक्स करेंगे चटनी में और इसे लगभग तीन से चार मिनट पका लेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी पाउडर, इससे कलर बढ़िया आएगा चटनी में। और इसमें डालेंगे थोड़ी सी नमक, आधी छोटी चम्मच नमक भी डालेंगे, इससे चटनी में स्वाद बढ़िया आएगा। अब चटनी में नमक हल्दी को अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और तीन से चार मिनट पका लेंगे। चटनी पकते हुए चार मिनट हो गया है, अब ये अच्छे से पक गया है, बढ़िया से चटनी तैयार होने वाला है। अब इसमें जो तेजपत्ते और मिर्च है उसे निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक करके हरा धनिया। हरा धनिया को चटनी में मिला लेंगे। बस हमारा मीठी मीठी चटनी रेडी है। अब गैस को ऑफ कर लेंगे और चटनी को निकाल लेंगे। तो लीजिए, hare Matar ki Kachauri के साथ खाने के लिए तो चटनी तैयार है। अब कचौड़ी की भी तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले आटा लगाकर तैयार करेंगे। मैं यहाँ पे ढाई सौ ग्राम आटा ले रही हूँ और इसमें डालूँगी एक छोटी चम्मच नमक और दो छोटी चम्मच रिफाइन ऑयल डालेंगे। नमक और रिफाइन ऑयल को अच्छे से आटा में मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हमने मिक्स कर लिया और देखिए कैसे लड्डू के जैसा ही बंधा रहा है। बस इस तरह से हम आटा तैयार करेंगे। अब आटा में थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और एकदम सॉफ्ट नरम आटा लगाकर तैयार करेंगे। हरे मटर की कचौड़ी में हमें इस तरह का आटा चाहिए। देखिए कितना मुलायम है, बस छूने भर से दब रहा है। तो इस तरह से आटा लगा लेंगे और इसे कॉटन कपड़े से ढक के रखेंगे। हरे मटर की कचौड़ी के लिए ढाई सौ ग्राम हरे मटर के दाने लेंगे और इसे इस तरह से मोटा मोटा ग्राइंड कर लेंगे। अब गैस पे कढ़ाई चढ़ाएँगे, गरम होने देंगे। इसमें डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम हो गया है, एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा चटकने लगा है, दो चुटकी हींग डालेंगे। हींग अच्छे से भून गया है, ग्राइंड किया हुआ हरे मटर को ऐड करेंगे।
अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो दो मिनट भूनने के बाद अब इसमें मसाले को ऐड कर लेंगे। तो आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, जीरा और काली मिर्च मिक्स पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। मिर्च और नमक अपने स्वाद के अनुसार डालना चाहिए। तो मैं यहाँ पे एक छोटी चम्मच और फिर आधी छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ। आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे और मैं एक छोटी चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। बिल्कुल ऑप्शनल है, खाते होंगे तो डाल सकते हैं, वरना स्किप करें। सबको करेंगे अच्छे से मिक्स। मिक्स करते हुए लगभग तीन से चार मिनट इसे हम पका लेंगे। लगभग भूनते हुए चार मिनट हो गया है और इसका पानी जो है बिल्कुल सूख गया है और मसाला भी अच्छे से पक गया है। अब इसमें हरा धनिया थोड़ा सा बारीक करके डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए कितना अच्छा स्टफिंग तैयार हुआ है हरे मटर वाली और इसकी कचौड़ी बनेगी, एकदम लाजवाब होगा उसका स्वाद। अब आटा को एक बार फिर से अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ी सी सूखे आटे को लेंगे और यहाँ पे हरे मटर वाली भराउन को भी रखेंगे। अब हाथ में सूखा आटा लगाएँगे और आटे से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, गोल करेंगे, सूखे आटे में डिप करेंगे, इसे कटोरी का शेप देंगे। जितना छोटा बड़ा बनाना उसी हिसाब से आटे को लेंगे और इस तरह से कटोरी का शेप देंगे। इसमें मटर वाली भराउन को भरेंगे, चम्मच से थोड़ा सा इस तरह से दबा लेंगे। अब इसे बंद करेंगे चारों तरफ़ से अच्छे से इस तरह से बंद कर लेंगे। जैसे कि सत्तू पूड़ी, दाल पूड़ी बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही इसे भी भर के तैयार करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम पेड़ा बना लेंगे इसका। तो इसी तरह से सारे हरे मटर वाली भराउन को भर के पेड़ा तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने सारे पेड़ा को तैयार कर लिए हैं। अब सारे पेड़ा को बेल के रख लेंगे। मैं जिस तरह कचौड़ी बनाने वाली हूँ, इस कचौड़ी को कोई भी खा सकता है, जिसको तेल मना हो खाना वो भी खा सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत कम तेल लगने वाला है। इस तरह से सारी कचौड़ी वाली पूड़ी को बेल लेंगे, ना ही ये मोटा है ना ही पतला है, तो सबको इसी तरह से बेल के रखते चले जाएँगे। तो यहाँ पे सारी कचौड़ी वाली पूड़ी तैयार हो गया है। अब इसे कॉटन कपड़ा से ढक देंगे। कचौड़ी बनाने के लिए मैं दोनों फ्लेम का इस्तेमाल करूँगी। एक तरफ़ मैंने तवा चढ़ाया हुआ है और दूसरी तरफ़ कढ़ाई तलने के लिए। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल कढ़ाई में। कढ़ाई गर्म हो गया है और तवा भी हल्का गर्म हो गया है। तवा वाली फ्लेम को एकदम कम रखेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और तलने वाले को एकदम हाई रखेंगे। आटा डाल के देखेंगे तो देखिए आटा ऊपर आ गया है, यानी कि तेल जो है गर्म हो गया है। तवा पे कचौड़ी वाली पूड़ी को इस तरह से रख लेंगे। तीन आ रहा है, मैं तीन डाल दूँगी। जितने तवा पे जगह हो उस हिसाब से आप तवा पे सेट कर दीजिए कचौड़ी वाली पूड़ी को। अब इसे एक बार पलट लेंगे और लगभग दो मिनट पकने के बाद फिर से इसे एक बार पलट लेंगे। इससे क्या होगा, आटा में जितना मॉइस्चर था वो सारा सूख चुका है। जो काम तेल घी करता सुखाने के लिए और तेल भी ज़्यादा घी भी ज़्यादा लगता, अब ये सूख चुका है। तो जब हम इसे तेल में डालेंगे तो ये अच्छे से फ्राई भी होगा, पकेगा भी और इसमें तेल भी बहुत कम लगेगा। तो जितना आप देख सकते हैं कढ़ाई में तेल है उतना का उतना ही रहेगा, बस दो चार चम्मच ही इसमें कम होगा। तो इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे। अब तवा पर से उठाने के पहले एक दो बार झाड़ लेंगे ताकि जो सूखे आटा है वो अच्छा से निकल जाए तवा पे ही। और जब तवा जो खाली जगह है वहाँ पे फिर से पूड़ी को सेट कर देंगे। इस तरह से फ्राई करेंगे तो जल्दी जल्दी फ्राई भी होता है और तेल घी भी बहुत कम लगता है, एकदम नाम मात्र का, और बहुत ही टेस्टी खास्ता पूड़ी बन के तैयार होती है कचौड़ी। तो इस तरह से हम सारी कचौड़ी को छान के तैयार कर लेंगे। और इस तरह से कचौड़ी छानेंगे तो पिचकेगा नहीं, ऐसे के ऐसे ही बैलून की तरह फूला के फूला ही रहेगा घंटों तक। अब तवा से कचौड़ी वाली पूड़ी को इस तरह से उठा के सूखे आटे को झाड़ के तेल में डालेंगे। डालते के साथ देखिए कैसे बैलून की तरह फूल रहा है। इसी तरह से सारे कचौड़ी को फ्राई करके निकाल लेंगे। तो देखिए हमारा कचौड़ी जो है बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए गर्मा गर्म कचौड़ी। और यहाँ कढ़ाई में आप रिफाइन ऑयल देख सकते हैं, जितना मैंने डाला था उससे थोड़ा सा ही कम हुआ है। तो इस तरह से हमारी सारी कचौड़ी बन के तैयार भी हो गया और तेल जैसे के तैसे बचा हुआ है। तो इस तरह से अगर किसी भी तरह का कचौड़ी छानते हैं, चाहे वो सत्तू दाल हो या आलू वाला हो या कोई भी, तो बहुत ही कम रिफाइन या घी में ढेर सारा कचौड़ी छन के तैयार भी हो जाएगा और टेस्टी और खस्ता बन के भी तैयार होगा। इस पूड़ी को इस तरह से छू के देखिए, हाथ में बिल्कुल भी आपके हाथ में तेल नहीं लगेगा, एकदम आपका हाथ ड्राई रहेगा। एक मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए कितना खस्ता बना है, एकदम अंदर से सॉफ्ट है और खस्ता भी, ऊपर से क्रिस्पी भी। तो इस तरीके से जरूर कोई भी आप कचौड़ी, किसी भी तरह का कचौड़ी बनाइए और कमेंट बॉक्स में जरूर हमें बताइएगा कि मेरा तरीका कैसा है कचौड़ी बनाने का। बिना देर किए मेरे तरीके से hare Matar ki kachori और मीठी मीठी टमाटर की चटनी बनाइए, सर्व कीजिए और हमें बताइए आपको कैसा लगा। मिलती हूँ दूसरे वीडियो के साथ। बाय।